आज के इस वीडियो में हम चैप्टर वन class9 का एक्सरसाइज 1.1 का क्वेश्चन नंबर वन करने वाले हैं। इसको बड़े ध्यान से समझेंगे, क्वेश्चन में वो पूछ क्या रहा है और <clears throat> हमें उसके बारे में बताना है पूरा। तो वो कह रहा है is zero और रैशनल नंबर। तो इसको करने से पहले हमें पता होना चाहिए कि रैशनल नंबर हमारा क्या होता है। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन को करने से पहले हम रैशनल नंबर को समझ लेंगे कि रैशनल नंबर हमारा क्या होता है। रैशनल नंबर क्या होते हैं वो समझेंगे। रैशनल नंबर ऐसे नंबर जो हमारे पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिखे होते हैं, पी अपॉन क्यू। अब पी अपॉन क्यू की फॉर्म से मीन्स क्या होता है? पी अपॉन क्यू की फॉर्म से मीन्स होता है जो नंबर हमारा फ्रैक्शनल फॉर्म में लिखा होता है, जैसे फाइव बाई थ्री लिखा हुआ है, ये भी हमारा डिनोमिनेटर न्यूमिनेटर आपका क्या दिया है उस वो मैटर नहीं करता है आपका। आपको हमें आपको देखना है केवल कि आपका जो नंबर है आपका क्या होना चाहिए, आपका पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होना चाहिए। तो ये हमने दो नंबर देखे, ये आपका भी पी अपॉन क्यू की फॉर्म में है, ये भी आपका पी अपॉन क्यू की फॉर्म में है। क्या थ्री हमारा पी अपॉन क्यू की फॉर्म में है? अब आपको लगेगा ये तो नहीं है, तो ये भी आपका पी अपॉन क्यू की फॉर्म में है और ये भी आपका रैशनल नंबर है, क्योंकि जिस नंबर के नीचे कुछ भी नहीं होता है उसके नीचे वन होता है आपका। तो यहाँ से हमने जाना कि रैशनल नंबर हमारा क्या होता है। अभी आ जाते हैं हम क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में उसने बोला था इज जीरो और रैशनल नंबर, क्या जीरो एक रैशनल नंबर है? तो हम पहले जीरो को लिख लेते हैं और यहाँ से आपको पता करना है, आपको जैसे आपको नंबर लाइन आपका दिया गया होता है तो उस पर भी आपका जीरो होता है, तो यहाँ से उसने दिया है जीरो दिया है, ठीक है। अब वो कह रहा है कि इज जीरो और रैशनल नंबर, क्या जीरो एक रैशनल नंबर है? तो हमने देखा कि जिस नंबर के नीचे कुछ भी नहीं होता उसके नीचे वन होता है। अब ये आपका क्या हो गया, पी अपॉन क्यू की फॉर्म में हो गया। तो जो नंबर हमारे पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिखे जा सकते हैं वो हमारा रैशनल नंबर होगा। तो उसने ये पूछा था इज जीरो और रैशनल नंबर, तो हमारा क्या हो जाएगा, पहला आंसर इसका हो जाएगा yes zero is a rational number. पहली चीज़ उसने जो पूछी थी हमने लिख दी। अभी सेकंड चीज़ उसने क्या पूछा है, can you write it in the can you write it in the form of P upon Q, क्या हम इसको पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं? तो अभी हमने आपको बताया कि हमने इसको लिखा पी अपॉन क्यू की फॉर्म में, तो येस हम इसके बारे में लिख देंगे yes we can write it, systematic तरीके से करके आएंगे तो पूरा नंबर मिलता है आपको एग्जामिनेशन में, in the form of P upon Q, यानी कि हम इसको पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिख सकते हैं। और where P and Q are integers and Q does not equal to zero, मतलब कहने का मतलब ये है, उसने ये भी कहा था कि ये पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिखी है और Q does not equal to zero होना चाहिए। मीन्स कहने का ये है कि अगर आपका डिनोमिनेटर में अगर आपका जीरो आ गया तो वो आपका रैशनल नंबर नहीं होगा, ठीक है। तो ये आपके आंसर हो जाएंगे और ये इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर वन फिनिश हो जाएगा।
अभी करेंगे हम question number two. Question number two में उसने क्या बोला है, क्वेश्चन नंबर टू में उसने बोला है, देख लेते हैं क्या दिया है उसने, find six rational number between three and four. तो पहले सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि आपको रैशनल नंबर निकालने का क्या तरीका है, और हम दो रैशनल नंबर का आपको पहले समझना होगा कि जैसे आपको आपको दिया है नंबर दिया है आपको थ्री एंड फोर, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जब रैशनल नंबर हम निकालते हैं तो दो नंबर के बीच में हम इनफाइनाइट नंबर निकाल सकते हैं। इनफाइनाइट से मीन्स अलग अलग तरीके से हम बहुत सारे नंबरों को निकाल सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आपका आंसर जो है सेम हो, मतलब कुछ भी आंसर आ सकता है, क्योंकि हम किसी का भी डिनोमिनेटर में न्यूमिनेटर में मल्टीप्लाई कर सकते हैं। बशर्ते बस क्या है कि जो नंबर गिवन दिए गए होंगे उससे ज़्यादा होना चाहिए। मतलब उसने क्वेश्चन नंबर सिक्स में, क्वेश्चन नंबर टू में उसने बोला था सिक्स नंबर के लिए बोला था, तो मैं आपको यहाँ पे पहला मेथड बता रहा हूँ मैं आपको। जैसे आपको इन दोनों नंबर के बीच में कोई नंबर नहीं दिया है, ठीक है, एक नंबर लाइन होती है, अगर नंबर लाइन के हिसाब से आपका कोई भी नंबर नहीं दिया गया होता दो नंबर के बीच में, तो जैसे हम इसको पहले रैशनल नंबर की फॉर्म में बना लिया हमने फोर बाई वन। जब भी वो फाइव के लिए पूछे तो सिक्स का मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स के लिए पूछेगा तो हम सेवन का मल्टीप्लाई करेंगे। हमने क्या किया, सेवन का मल्टीप्लाई कर दिया। क्यों कर दिया, सिक्स का क्यों नहीं किया? सिक्स का अगर करेंगे हम, मान लीजिए इसके अंदर हम सिक्स का करेंगे तो हम दो नंबरों के बीच में सिक्स नंबर नहीं निकाल सकते। सिक्स नंबर के बीच में अगर सिक्स का मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे सिक्स नहीं निकलेंगे। सेवन नंबर का अगर हम न्यूमरेटर डिनोमिनेटर मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे सिक्स नंबर हमारे निकल सकते हैं आसानी से। तो हम इसका मल्टीप्लाई करके लिख लेंगे twenty one by seven and twenty eight by seven. अभी देख लेते हैं हम, यहाँ डिनोमिनेटर से आपका कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, कुछ भी आए। <clears throat> यहाँ से देखा हमने ट्वेंटी वन के बाद आपका क्या होता है, बीच का नंबर बोल रहा है, वो बीच का निकालने के लिए बोला है, तो ट्वेंटी वन के बाद twenty two, twenty three, twenty four, twenty five, twenty six और ट्वेंटी सेवन। उसने कितने नंबर पूछे थे, one two three four five six, one two three four five six, ये हो गए सिक्स। अब हम इनके नीचे जो भी डिनोमिनेटर था वो भी पुट कर देंगे। तो यहाँ से क्या हुआ, ये इजीली हमने क्या निकाल लिया, न्यूमिनेट क्या कहते हैं, दो नंबरों के बीच में रैशनल नंबर हमने फाइंड कर लिया, ठीक है। अभी हम क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं इसका। क्वेश्चन नंबर थ्री में उसने क्या दिया है, क्वेश्चन नंबर थ्री में वो कह रहा है find five rational number between three and four. अब इसमें फाइव नंबर निकालने हैं। अब उसने क्या है, फ्रैक्शनल फॉर्म में पहले से बना के दे दिया है, तो फ्रैक्शनल फॉर्म में आपका दिया है तो कोई दिक्कत नहीं है। अब उसने क्वेश्चन दिया है वो पुट कर लेते पहले हम, five by three by five and four by five. Denominator same नहीं होगा तो हम क्या करेंगे, पहले डिनोमिनेटर को सेम करेंगे। डिनोमिनेटर को सेम कैसे करते हैं, हम एलसीएम लेके हम चेक कर लेंगे कितना नंबर बन रहा है, तो उसके हिसाब से हम डिनोमिनेटर सेम कर लेंगे। तो डिनोमिनेटर सेम करने वाले, अगर डिनोमिनेटर सेम होगा तभी हम इस कंडीशन में मल्टीप्लाई करेंगे जिस तरह से हमने इसमें किया है। डिनोमिनेटर अगर सेम नहीं है तो पहले आपको डिनोमिनेटर सेम करना होगा, देन आपको मल्टीप्लाई करना होगा। इसमें वो कह रहा है कि फाइव नंबर निकालिए। जब वो फाइव नंबर के लिए बोल रहा है तो हमें कितने का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, सिक्स का मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। हमने सिक्स का मल्टीप्लाई कर दिया। क्वेश्चन तो सेम ही है, थ्री एंड फोर वही है, लेकिन उसने उसमें सिक्स नंबर पूछे थे, इसमें फाइव पूछे, तो फाइव पूछा है तो हमने सिक्स का मल्टीप्लाई कर दिया। तो ये हो जाएगा एटीन बाई थर्टी and twenty four by thirty. यहाँ से एटीन के बाद कितना होता है, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, twenty three. देखिए वन टू थ्री फोर फाइव, अभी <clears throat> यहाँ से सॉरी यहाँ से एटीन और ट्वेंटी फोर के बीच में हमारा कितने नंबर दिए गए हमारे, nineteen, twenty, twenty one, twenty two, twenty three. तो ये one two three four five हो गया। अब इसके नीचे डिनोमिनेटर सेम है हमारा थर्टी, तो थर्टी थर्टी हम पुट कर देंगे। अब ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकता है इन क्वेश्चन में, वो क्या कर सकता है, इसको केवल सॉल्व कर सकता है। सॉल्व कैसे कर देगा वो, केवल इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में मतलब काट पीट करके कर सकता है और कुछ नहीं है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। अभी इसका क्वेश्चन नंबर फोर्थ है, वो आपके दिए गए हैं, आपके ट्रू फॉल्स दिए गए हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ में हम इसके ट्रू फॉल्स को देख लेते हैं और वो कह रहा है कि gives reason for your answer, यानी कि अपने आंसर के लिए रीजन भी दीजिए। मतलब हम जब छोटी क्लास में होते तो हमें ट्रू फॉल्स पूछा जाता था तो हम सिंपली हम उसका सॉल्यूशन कर लेते थे और ट्रू फॉल्स लिख देते थे। लेकिन अब यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, एक आंसर भी देना होगा, उसको सेटिस्फाई करना होगा कि मतलब ये आपका फॉल्स है तो फॉल्स क्यों है और ट्रू है तो ट्रू क्यों है। तो ये आपको एक इसके लिए एक लाइन लिखना कंपलसरी है। तो मैंने यहाँ से क्वेश्चन लिख लिया पहला, एवरी नेचुरल नंबर। तो पहले इसमें दो चीज़ें दी गई हैं उसने, तो हम पहला वाला जब क्वेश्चन करेंगे तो दो चीज़ों के बारे में हमें पता होना चाहिए कि नेचुरल नंबर क्या होते हैं और आपके होल नंबर आपके क्या होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम नेचुरल नंबर लिखते हैं और करने की कोशिश करेंगे, इसको पूरा कंप्लीटली लिखेंगे। नेचुरल नंबर, सॉरी नंबर लिख गया यहाँ, नेचुरल मैं इधर लिख लेता हूँ, नेचुरल नंबर। अब नेचुरल नंबर जो होते हैं वो स्टार्ट होते हैं आपके वन से, वन टू थ्री फोर, जो रिमेनिंग जितने भी नंबर होते हैं हमारे सभी नेचुरल नंबर होते हैं। होल नंबर में क्या होता है, बस एक नंबर और बढ़ जाता है। जीरो को लेकर के जितने भी नंबर हमारे बनते हैं, ये ऐसा नहीं फाइव तक मैं लिख रहा हूँ तो फाइव तक है कंटिन्यू चलेगा ये, ठीक है, डॉट डॉट कमी से आगे तक भी है। अब उसने बोला क्या है क्वेश्चन, वो कह रहा है एवरी नेचुरल नंबर, जितने भी हमारे नेचुरल नंबर हैं इज़ अ होल नंबर, वो होल नंबर में आपके हैं। तो यहाँ से देखिए जितनी भी नेचुरल नंबर है होल नंबर में आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, तो इसका मीन्स ये बात की बात कैसी हो जाएगी हमारी, ट्रू हो जाएगी, ट्रू हो गई ये हमारी बात। अब क्यों है वो कंडीशन भी लिखनी पड़ेगी, है तो क्यों है, तो हम क्या करेंगे, सिंस, सिंस से शुरुआत में सिंस का मतलब होता है क्योंकि, since the collection of, collection of whole number, जितने भी हमारे होल नंबर हैं, since the collection of whole number numbers contain all the natural number, अब यहाँ से आपको क्लियर हो गया होगा कि यहाँ से मतलब हमने लिखा क्योंकि जितने भी हमारे होल नंबर हैं वो सभी किसमें आ रहे हैं हमारे नेचुरल नंबर जितने भी हैं हमारे the collection of whole number, यानी जितने भी हमारे होल नंबर का कलेक्शन है हमारा उसमें सभी क्या आ रहे हैं, नेचुरल नंबर आ रहे हैं। तो ये बात हमारी ट्रू हो गई थी। अभी हम इसका सेकंड देख लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन में उसने बोला है, सेकंड क्वेश्चन में उसने पूछा है, सेकंड वाले में वो दे रहा है every integer is a whole number. अब इंटीजर के बारे में जानना पड़ेगा यहाँ से, होल नंबर तो हमने जान लिया क्या होता है, अभी इंटीजर के बारे में जान लेते हैं कि इंटीजर हमारा क्या होता है। तो सब सेकंड वाले के लिए हम क्या करेंगे, इंटीजर्स जानते हैं हम, इंटीजर्स क्या होते हैं हमारे। इंटीजर्स का मीन्स है जितने भी हमारे प्लस माइनस के जितने भी नंबर होते हैं हमारे वो सभी क्या होते हैं, इंटीजर होते हैं। ठीक है, मीन्स प्लस माइनस के जितने भी नंबर हैं हमारे वो सभी क्या हैं, हमारे इंटीजर हैं। अब वो कह रहा है कि जितने भी हमारे इंटीजर हैं क्या वो होल नंबर में हैं, तो हम यहाँ से देख रहे हैं क्या कि ये हमारे ये वाले नंबर तो इसमें है लेकिन ये वाले नंबर हमारे इसमें नहीं है। तो इसका मीन्स ये हुआ कि हमारे सभी इंटीजर जो है हमारे होल नंबर्स में नहीं आते हैं। तो ये वाली बात इसकी कैसी हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी। क्यों हो जाएगी, क्योंकि इसमें तो ये वाले नंबर है ही नहीं, है ना। तो यहाँ से हम देख रहे हैं कि ये वाले नंबर जो हैं हमारे सभी होल नंबर में आ जाते तो, तो ये ट्रू हो जाता, अदरवाइज कैसा हो जाएगा, ये फॉल्स हो जाएगा, फॉल्स हो गया ये। ठीक है, तो यहाँ से ये वाली बात फॉल्स हो गई। अभी ये फॉल्स है तो क्यों है, ठीक है, तो उसकी कंडीशन भी लिखनी पड़ेगी, क्योंकि हम यहाँ से लिख देंगे, कोई भी एक एग्जाम्पल लिख दीजिए कि एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ से लिख दिया, क्योंकि सिंस लिख के हम लिख देंगे सिंस माइनस टू इज़ या माइनस वन कुछ भी लिख दो, माइनस टू, इनमें से कोई भी एक एग्जाम्पल ले लेंगे, minus two is not a whole number. भाई माइनस टू अगर हमारा होल नंबर होता तो तो हमारा हो जाता, अदरवाइज नहीं है, माइनस वन भी नहीं है। तो इसका मीन्स ये है कैसा हो गया, ये हमारा फॉल्स हो गया। अभी क्वेश्चन नंबर इसका थर्ड देख लेते हैं। थर्ड में वो क्या कह रहा है, थर्ड में उसने बोला है, थर्ड क्वेश्चन में बोला है every rational number is a whole number. अब जितने भी रैशनल नंबर दिए गए हैं तो रैशनल नंबर के बारे में हम आपको बता चुके हैं कि जितने भी पी पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होते हैं वो सभी हमारे कैसे होते हैं, रैशनल नंबर होते हैं। तो हमने रैशनल नंबर के बारे में ये तो जान लिया था कि वो पी अपॉन क्यू की फॉर्म में होते हैं। अब होल का मीन्स है, होल नंबर का मतलब है कि इनकी जो वैल्यू है पूरी पूरी होनी चाहिए। मतलब जैसे वन है तो पूरा नंबर है, टू है तो पूरा नंबर है, थ्री है तो पूरा नंबर है, फोर है तो पूरा नंबर है, फाइव है तो पूरा नंबर है, मतलब इनका कोई भी फ्रैक्शनल पार्ट नहीं है। लेकिन हमारे जितने भी रैशनल नंबर होते हैं, रैशनल नंबर क्या होते हैं, जैसे कि आपको अभी मैंने पीछे भी बताया था क्वेश्चन में, रैशनल नंबर में आपको बताया था कि आपका कोई भी रैशनल नंबर लिखा होगा वो आपका पी अपॉन क्यू की फॉर्म में लिखा होगा, जैसे ये फाइव लिखा हुआ है। अभी मैं इसको टू से डिवाइड कर दूँ तो ये भी, ये अभी भी मेरा क्या है, रैशनल नंबर ही है, ठीक है। अभी मैं इसको फाइव बाई वन लिखूँ तो भी ये हमारा रैशनल नंबर ही है। इसका मीन्स ये हुआ, यहाँ से डिफरेंस मैं आपको बताता हूँ कि अगर मैं यहाँ से देखूँ इसको फाइव बाई टू तो ये मेरा रैशनल नंबर है, फाइव बाई टू क्या है मेरा रैशनल नंबर है, लेकिन ये होल नंबर नहीं है। रैशनल नंबर तो है लेकिन ये होल नंबर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये इसका अगर डिवाइड करेंगे तो इसका जो डिवाइड करने के बाद क्या आएगा, ये हमारा इसका डिवाइड करने के बाद आ जाएगा टू पॉइंट फाइव आ जाएगा मेरा, ठीक है। तो ये हमारा रैशनल नंबर तो है लेकिन होल नंबर नहीं है। फाइव देखा मैंने, फाइव जो है मेरा क्या है, वन, वन आ रहा है नीचे। अगर मैं वन का इसमें डिवाइड करूँगा तो ये रैशनल नंबर भी है और ये होल नंबर भी है मेरा, ठीक है। तो इसका मीन्स ये है, वो कह रहा है कि ऑल रैशनल नंबर यानी जितने भी हमारे रैशनल नंबर हैं वो सभी किस में आ जाएंगे मेरे ऑल, वो कह रहा है every rational number is a whole number, यानी जितने भी हमारे रैशनल नंबर हैं वो सभी कैसे हैं, होल नंबर हैं। तो इसका मीन्स ये है कि इसकी बात कैसी है हमारी गलत है, मतलब ये तो हमारे सभी रैशनल नंबर हमारे होल नंबर हो नहीं सकते हैं। तो इसके लिए ये क्या हो जाएगा, कंडीशन हमारी फॉल्स हो जाएगी। तो हम यहाँ लिख देंगे फॉल्स और एग्जाम्पल के लिए लिख देंगे, फॉर एग्जाम्पल, एग्जाम्पल के लिए लिख देंगे two is real number, sorry यहाँ से हम लिख देंगे two is a whole number, two is a whole number, हम यहाँ से लिख देंगे, इसका नंबर लिख देंगे two is a whole number but one by two is not a, मतलब इसका अगर मैं यहाँ से या इसका एग्जांपल ले लूँ, मैं यहाँ से वन ले लिया मैंने, one is a whole number है ना, वन एक होल नंबर है, लेकिन one by two is not a whole number, मेरा वन बाई टू जो है वो होल नंबर नहीं है, इसलिए ये फॉल्स हो जाएगा। मतलब कहने का मतलब ये है कि ये जो नंबर है हमारा, जो हमारा रैशनल नंबर हो सकता है, वो जो होल नंबर हो सकता है वो रैशनल नंबर नहीं हो सकता है। तो इसका मीन्स ये है कि जितने भी हमारे रैशनल नंबर होंगे वो सब होल नंबर नहीं होंगे। तो यहाँ से आपके ये सभी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आपका एक्सरसाइज भी फिनिश हो जाएगा।